Hello friends, welcome to SSC Maker दोस्तों आज की इस वीडियो में हम साइन्स के important top 20 MCQ detail में डिसकस करेंगे यह साइन्स के part का series 2 है जो कि आपके आने वाले relevant PC, group D, SSC CGI, CHSR, MTS bank और all exams के लिए helpful है यह questions are competitive exams में बार-बार पुछे जाते हैं और बार-बार repeat होते हैं सारे questions important हैं इस लिए वीडियों तक जरूर देखीगा और सभी questions से related effect भी जानेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा first question उससे पहले दोस्तों आज का thought जानेते हैं आज का thought है दोस्तों अर्दचालकों का प्रियोग डैश बनाने के लिए किया जाता है बताईए दोस्तों तो वे यूज होता है ट्रांजिस्टर में दोस्तों अर्दचालकों का जो प्रियोग है ट्रांजिस्टर बनाने के लिए किया जाता है और दोस्तों ऐसे पदार जिन में electronic sun vys न ईस प्रकार्की होती है, कि कहीं electron मुक्त हो जाता है, और कहीं κोडर, जो की होता है hole, ठीक है, कोडर बन जाता है, यानि hole बन जाता है, तो क्या कहलाते हैं, वह कहलाते हैं, अर्दचालक, और दोस्तो इसकी जो विददचालकता है, समाने ताप पर चालख और विद्ध रोधी जो है पदार्थों की चालखताओं के मद्दे होती है इसके अलावा दोस्तों जर्मेंनियम, सिलीकॉन ये सब क्या हैं अर्द्ध चालख पदार्थ हैं और दोस्तो अतियन निम्द दाप्पन पर जो है कुछ पदार्दों का विदुत प्रती रोज शुन्ने हो जाता है और इन्हें क्या कहते हैं अतिचालग और इस कूण को जो है दोस्तो अतिचालग तक कहते हैं इसके अलावा दोस्तो जो लेजर तरंगे होती है एक वर्णी होती है और रडार का जो अविश्कार है किस ने किया था वो तो दोस्तो वे किया था बताईए रॉबर्ट वाट्सन ने किया रखिए कि दोस्तो नेस्ट क्रिशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इंपॉर्ट क्रिशन है निमली कित में से कौन से जीव ब्रैट मोल्ड के रूप में जाने जाते हैं तो दोस्तो वे है राइजो पस दोस्तो राइजो पस जीव को जो है ब्रैट मोल्ड के रूप में जाना जाता है और राइजो पस जो है दोस्तो क्या होते ह प्लूमोल्ड और एसपरजीलेस भी जो है दोस्तो एक कवक है और कवक से जो है दोस्तो कई प्रकार के रोग भी होते हैं याद रखिए का दोस्तो और दोस्तो ये वीडियो कैसे लगा बताईएगा जरूर अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो ससी मेकर को लाइक किसी वस्तो की प्रारंबिक अवस्ता में परिवर्थन करता है या परिवर्थन करने की चेस्टा करता है दोस्तो बल जो है एक सदिश्रासी है और जो बल का ऐसा unit होता है वैं होता है दोस्तो Newton आप सबी जानते होंगे और दोस्तो किसी वस्तू पर कारे करने वाले बल का जो मान है वस्तू के द्रवमेमान और वस्तू में उत्पन त्वरण के कुनन फल के समानुपाती होता है जैसे कि हम इसको दर्शाते हैं दोस्तो f is equal टू द्रव्यमान जो की है M into turn जो की है acceleration और दोस्तों ये बराबर होता है MA is equal to some wave में परिवर्तन की दर यानि की DPDT ठीक है और दोस्तों जो प्रधम नियम है प्रधम नियम को जो है गैलेलियों के नियम या जड़त्व का नियम भी कहते हैं इसके अलावा दोस्तों नियूटन के दूसरे नियम से जो है बलका विंजक प्राप्त होता है याद रखिएगा दोस्तों next question पर चलते हैं हमारा next important question है धारीदार पेशियां क्या होती है तो दोस्तों वै होती है बहुनाबिक दोस्तों धारीदार जो पेशियां है बहुनाबिक होती है और पेशियां जो होती है दोस्तों क्या होती है तो अच्छा के नीचे का मास होती है और दोस्तो मानव के संपोंश शरीर में जो है 500 से अधिक पेशियां होती है ठीक है इसके अलावा दोस्तो जो पेशियां है प्रेरक उपकरण का सक्रिय भाग है और कारे की अधार पर पेशियों को जो है दो वर्गों में विभजित किया जाता है पहली होती है दोस्तो पंगो रुदीर वहिका और त्वच्चा की दिवारों में पाई जाती है याद रखिएगा दोस्तो नास्ट किशिन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इंपॉर्ण किशिन है निश्चित अनुपात के नियम के अनुसार बताईए दोस्तों क्या होता है तो दोस्तों जो रसाइ के अनुपात में मौझूद होते हैं और किसी दार्त में द्रव्यमान जो है उसके घनत पर निर्भर करता है इसके अलावा दोस्तों जो ठोस तत्व है उसमें घनत अधिक होता है और गैस तत्व में अधिक होता है और गैस में द्रव्यमान कम होता है इसके अलावा दोस्तो जो द्रव्यमान है इस्थान परिवर्तन में नहीं बदलता इसे जो है दोस्तो द्रव्यमान सनरक्षन का सिद्धान्त कहते हैं और जो दोस्तो भार होता है भार जो है दोस्तो इस्थान परिवर्तन में बदलता है और भार वस्तु का जो क्या है जी है ठीक है जी के मान पर नि बताएं दोस्तो कौन से क्रम में? तो वे है तत्वों के पर्माणु संख्या का बढ़ता क्रम ठीक से ततो आदूनिक आवरे सांडनी जो है तत्वों के पर्माणु संख्या का बढ़ता क्रम पर अधारित blended। और आदुने कावरे सांडनी जो है दोस्तो हैंडरी मोसले द्वारा 1913 में दिया गया था ठीक है 1913 और दोस्तो आदुने कावरे सांडनी जो है अधार परमानु क्रमांग है और दोस्तो किनी दो तत्वों का परमानु संक्या जो है एक नहीं हो सकता और दोस्तो परमानु क्रम जो तत्वत दोस्तों बाएं और हैं उसमें धातुओं का गुंड जो है दोस्तों अधिक पाया जाता है और दोस्तों आवरे सार्णी में बाएं से दाई की और जाने पर धातु के गुंड में जो है क्रमशा कमी आती जाती रहती है याद रखेगा दोस्तों नास्ट केशिन प i30 में होता है और दोस्तो जो अलेंग्गिक प्रजनन है तिके ड्वी विभाजन यानि आनि बाइनरी फिजन बहु विभाजन यानि मानं फिजन औरबRe Claire द्वारा होता है याद रखेंगा दोस्तो और दोसिंगि प्रजनन में जो है नर और मादा और अमीबा और प्लास्मोडियम ये जो जीव है दोस्तों प्रोटो जूआ संग से संबंध है ठीक है दोस्तों प्लैनेयरिया में जो है निशेशन के रिया आंतरिक होता है याद रखिए गां और दोस्तों यह वीडियो करना बिल्गूल नहीं तो शेयर ज़रूर करें नूर्ट करें से किसका प्रियोग निससंक्रामा को कि टानों नशेक के रूप में किया जाता है तो दोस्तों वह है सी अोजी ल्टू ओके दोस्तों इन जो है si a-yosl2 इसका जो प्रियोग है दोस्तों नी संक्रामक और qitannoyyn Hoşegн के रूप में किया जाता है और दोस्तों bleaching powder का जो formula होता है chemical formula वो क्या होता है बिताइए तो दोस्तों वह है c-a-o-c-l-2 ठीक हैं दोस्तो c o c l two का जो प्रयोग की जाता है वो किस्में की जाता है तो दोस्तों वैक की जाता है कितानो नाशक के रूप में कागज और कप्ड़ों के व्रंजन में रसाइनिक उद्योगू में, उप्चयक के रूप में, ख्लोरोफोर्म के उत्पादन में ठीक है, दोस्तों क्लोरिन का जो उप्योग है वेकिया जाता है S.C.L. के निर्माण में, मस्टर्ड गैस पनाने में, C.A.O.C.L.2 के निर्माण में और कपड़ों और कागस को विरंजित करने में और इसके लावा दोस्तों जो मैगनेशियम है, ठीक है, मैगनेशियम क्लोराइड उसका प्रियोग होता है रूई की सजावाट, सोलल सिमेंट इन सब के रूप में याद रखिए का दोस्तो नास्ट किशिन पर चलते हैं, हमारा नेक्स्ट इम्पॉर्ण किशिन है, निमले खित में से कौन सी धातू उभे धर में ऑकसाइड बना सकती है, तो दोस्तो वह है ZN, दोस्तो ZN जो है यानिकी Zinc, दोस्तो ये धातू जो है उभे धर में है वह है दोस्तो Zinc blend ठीक है, यानिकी ZNS और Calamine, दोस्तो जो है एक अभे धर में ऑकसाइड भी है और इस अभे धर में ऑकसाइड को जो है, फिलोसफर उल कहते हैं, ठीक है, और दोस्तो ये जो है प्रकरती में Zinc आसाइट या लाल Zinc आइस के रूप में पाया जाता है, दोस तो इस आई सेबसे होता है, याद रखेंगे, दोस्तो, nextENT question पिश्यन पे चलता है, हमरे next important question है, पित के कारे को क्या कहा जा सकता है, तो दोस्तो वह कहलाता है 85 करण, धोस्तो पित का जो कारे है 85 करण कहते हैं, और पित जो है दोस्तो में यकृत से स्रावित होता है, और दोस नासपाती के अकार की एक ठेली होती है और पिताशे में जो है दोस्तों पित जमा होता है दोस्तों जो पिताशे है पिताशे में पित पकवाशे में पित नालिका के माद्यम से आता है और पित का जो पकवाशे है उसमें गिरना प्रतिवर्थी क्रियद्वारा होता है इसके अ पसाओं को इमल्स करन करता है चिकन है तक याद रखिएगा निरीक्षेशिंग चलता है हमारा नेक्स्ट इंप पॉर्मूर्ड के शनाइट याउम्ड इस एक चतुर्थ परमांव टत्व है उलाइए दोस्तों सा है तो दोस्तों है फॉस्फोरस दोस्तों फॉस्फोरस जो है चतुर्त परमानु तत्व है ठीक है और इसका जो फॉर्मला होता है केमिकल फॉर्मला दोस्तो वय है P4 ठीक है और फॉस्फोरस का जो दोस्तो इंडिकेट है जिससे हम दर्शाते हैं वय होता है दोस्तो पी इसके अलावा दोस्तो जो परमानु संक्या है फॉस्फोरस का वय ह होता है 31 ठीक है और स्चुछ वास्फोरस को दोस्तों पीला फॉसफोरस भी कहते हैं इसके आलावा दोस्तों जो पार Chris पार्ण क्या होता है एक प्रमाण्विक होता है और इसकी डोपा यह दोस्तों यहां पे पार फॉफर की सप्था अन उसको सीधा का यहाद तो दोस्तो वे कहलाता है वेग दोस्तो विस्थापन के परिवर्तन दर को वेग कहा जाता है और दोस्तो वेग जिसको हम दर्शाते हैं V से वेग पराबर होता है DS upon DD के ठीक है और दोस्तो वेग जो है एक सदिश राजसी है और इसका जो ऐसा यूनिट है दोस्तो वेग होता ह मीटर प्रति सेकंड ठीक है और दोस्तों किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन की जो दर है वैक कहलाती है तुवरण जिसको हम दर्शाते हैं एक सदिश्रासी है और तुवरण का जो ऐसा ही मात रख है दोस्तों वे होता है एम प्रति सेकंड के स्क्वार ठीक है और दोस्तों किसी वस्तु द्वारा प्रति सेकंड तै की गई दूरी को क्या कहते हैं चाल कहते हैं और दूरी तता चाल जो है दोस्तों सदेव जो है क्या ह होती है धनात्मक होती है याद रखी का दोस्तों नास्ट किशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इंपॉर्ण के परावर्ति किरणों के वास्तविक प्रतिछेदन द्वारा निर्मित प्रतिबन जो हम स्क्रीन पर देखते हैं क्या होता है तो दोस्तों वह होता है वास्तविक ठ ठीक है दोस्तो परावर्ति केर्णों के वास्तविक प्रती छेद द्वारा जो है निर्मित प्रती बिम्ब ठीक है जो कि हम स्क्रीन पर देखते हैं इमेज वो होती है दोस्तो वास्तविक और दोस्तो अफ्तल लेंस में जो है प्रती बिम्ब ठीक है F2 और प्रकाशिक केंद् और ये प्रतिबीम जो है दोस्तो सीधा एवाम अभासी और वस्तु से छोटा होता है और चाहे वस्तु कहीं भी रखी जाए याद रखिएगा दोस्तो और दोस्तो इसके अलावा जो है दोस्तो क्या होता है इसके अलावा दोस्तो यदी जिके उत्तर लेंस में वस्तु जो है अनन्द पर हो तो प्रतीबीम जो है दोस्तों वास्तविक बहुत छोटा और उल्टा होता है हमारे next important question है new land ने डैस नियम दिया था तो दोस्तों वैय दिया था अस्तक का नियम दोस्तों new land ने जो है अस्तक निय हो दिया था और new 違 living में जो balanced searches material comigo में सर्व प्रद्रम प्रकाशित व्युवा और मैंब जो है दोस्तों आफर आप्र मांग परधारीट है और दोस्तों प्रमांव जो क्रमांग आदारीट है इस इसके अलावा दोस्तो आधोनेक आवरे कि с Alexandra में जो है एठारा वर्ख और साथ जो है आफ्रत है है ठीक है याद रखिये कगई ढूंस दोस्तो नेस्ट केशन पर चलते है है हमारे next cuzлан कि पेशी उतनक कितने प्रकार के होते हैं तो दोस्तो वे होते हैं तीन प्रकार के ठीक है कौन-कौन से होते हैं एक्षिक उत्तक अनेक्षिक उत्तक और हिर्दे उत्तक दोस्तो एक्षिक जो पेशिया उसको रेकित पेशिया भी कहते हैं ठीक है रेकित पेशिक उत्तक और अनेक्षिक जो पेशिया के लिए ऐसे की मेकर को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक-प्रकtt करेगे करना बिल्कुल न भूब सबस्क्राइब करना बिल्कुल भूलें हर सबसेसाथ सब्सक्राइब करना भी कीचMusic यादर को सके तो दूस्रों कीषćन पर पीएच सवन ठीक है से पिएच जो मान है दोस्तो से बढ़कर फोटीन हो जाता है तो विलियन में जो है डैस आयन संद्रता में वृद्धी को दर्शाता है तो दोस्तो वह है और वैँ ओऊच मा Crash दोस्तो यदि किसी विलियन का जो पीएच सवन मान है ठीक है इससे बढ़कर अगर 14 हो जाता है तो यह जो विलियन में है OH- आयन संद्रता में वृद्धी को दर्शाता है और दोस्तो आरहेनियस का आयनिक सिद्दान ठीक है उसके अनसौर जो है भस्म वेपदार्थ है जो जलिये घोल में हाइड्रोकसाइड आयन जो की है OH- ठीक है वो देता है और दोस्तो पी-च को जो मान है विलियन का 7 तो दोस्तो वेज next important question है दी गई रसाइनिक अभी क्रिया को पूर्ण करें CS3 CS2 OH plus 3O2 बताइए दोस्तों किसको रियक करेंगे तो दोस्तों वह है 2CO2 plus 3S2O plus उर्जा दोस्तों उस्मा शेपी अभी क्रिया है क्या है N2 plus 3H2 जो कि रियक कर रहे है 2NH3 plus उस्मा से ठीक है और उस्मा शोशी जो अभी क्रिया है वह है दोस्तों C plus 2S plus उस्मा ठीक है जो कि अभी क्रिया कर रहे है दोस्तों CS2 से याद रखेगा next question पर चलते हैं हमारे next important question है कौन सा है तो दोस्तों वह है इनका जो गलनाक और क्वंथनांक है उच्छ होता है याद रखेगा दोस्तों हमारे last important question है एक वस्तु पर कार्यत एक डैस बल इसे गति प्रदान करता है तो दोस्तों वह है असंतुलित याद रखेगा तो दोस्तों यह थे science के important top 20 mcq most important questions आई होप यह वीडियो आपको पसंद आया है यह वीडियो कैसा लगा कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईएगा पसंद आया तो अपने study radio group में शेयर ज़रूर करें और ssc maker को like subscribe and share करना बिल्कुल न भूलें आज के रिए बस इतना ही thank you so much दोस्तों